बिस्मिल्लाइरोख्मान रहीम, अस्सलामों आज के नियो टुटोरियल में आप सब का वेलकम करता हूँ, आज के टुटोरियल में हम देखेंगे के आप कैसे डेटा इंटरी सीख सकते हैं, अगर अभी तक आपने मेरे सारे के सारे वीडियो को फोलो की है, उनको प्रैक्टिक प्रैक्स बताऊंगा, कुछ तरीके बताऊंगा, जिनको अगर वो आपको वह मैथड़ आते हैं, वो तरीका आता है, तो आप डेटा इंटरी समझ लें, सीख चुकी हैं, आप डेटा इंटरी के अडवांस आप एक्सपर्ट हैं, तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आ आपको वक्त पर मिल सके, तो स्टार्ट करते हैं जी, तो डेटा इंटरी सीखना कोई इतना डिफिकल्ट काम नहीं है, अगर आप बिल्कुल नहीं हूँ है, बिल्कुल नहीं हूँ, आपको कुछ भी नहीं आता, तो मेरी आप चार से पांच चीजें हैं, इनको फोलो कर ले आप डेटा इंटरी इन्शाला सीख जाएंगे, वह कौन सी चार से पांच ऐसी चीजें हैं, वह आप देख लें, नोट कर लें, उसके उपर आपने प्रैक्टिस करनी हैं, डेली बेसिस की ओपर ठीक है, तो अगर आप प्रैक्टिस नहीं करोगे, तो आप डेटा इंटरी प्रैक्टि apologize, तो यह सर हां की ओपर का बेसिक ननोबज्ज है, यह आपको आना चाहिए, ठीक है, अगर के आप साफट्वेर कैसे इन्सटाल करती हैं, कैसे डाउनलोड करती हैं, वगारा वगरा तो यह सरा कॉप्रैक्टि नोबज्ज है, यह आपको आना चाहिए. ठीक है, सेकेंड चीज़ आपको पता हो के टाइपिंग कैसे करते हैं टाइपिंग हलके बुलकी होती है और टाइपिंग इंग्लिश में हलका बुलका आपको लिखना आता हो कम्प्योडर के उपर अगर नहीं आता तो अभी आप अपने टेक्स्ट ओपन करें वहां से आप एक फाइल क्रियेट करें और वहां पे कुछ भी लिखना स्टार्ट कर दे अपनी प्रैक्टर्स करें डेली बेसिज के उपर जिससे आसा आसा आपकी टाइपिंग स्पीड इंक्रीज होती जाएगी और टाइपिंग स्पीड डेटा इंटरी के अंदर बहुत मेंडर करती है जितनी ज्यादा आपकी टाइपिंग स्पीड होगी उतना जल्दी आप काम अपना परजेक्ट को कम्प्लीट कर पाऊगी ठीक है तो थर्ड चीज हमारे पास है जी ठीक माइक्रोसफ्ट के जो शॉफ्टवेर है माइक्रोसफ्ट वर्ड है Microsoft Excel for beginners तो यह आप keyword search करें आपको videos मिल जाएंगी आप simple उन videos को regular base के उपर देखें practice करें इन्शाला इन्शाला एक हफ़ते के अंदर अंदर आप सीख जाएंगे Microsoft Excel भी Microsoft Word भी इतना कोई difficult चीज नहीं है आपको data entry में सिरफ इनके उपर data copy paste करना आना चाहिए formatting कैसे करते हैं वो आनी चाहिए duplicate data कैसे remove करते हैं वो आना चाहिए किसी document को कैसे आपने manage करना है format कैसे बनानी है उसकी वो आना चाहिए तो यह basic basic सी चीजें है Microsoft Word की Microsoft Excel की तो यह आनी चाहिए आपको data entry ये लिए और last हमारे पास जो option है वो है इंटरनेट research का के आपको Google के उपर आप कितना use करते हैं किसी आपको अगर कोई चीज fine load करनी है तो आप वो कैसे fine load करोगे आप किन-किन methods का use करोगे example के तो और पर अगर आपको किसी company का data fine load करना है USA से किसी specific location से आप वो कैसे fine load करोगे वैसे हम गाने वगरा तो download कर लेती है जी है simple गाने का नाम लिखिया गाना आ गया तो इसी तरह data entry में आपको करना होता है client आपको हर चीज provide करता है आपको simple वो चीज copy करनी है Google पे जाके paste करनी है आपको उसके results आ जाएंगे आप पे depend करता है कि आप कौन से results को choose करती हो वो आपको हलका फलका knowledge होगा उस चीज के बारे में तो आप easily choose कर सकती हो कि कौन सी चीज client के लिए best है और last चीज है वो किसी भी freelancing बंदे के लिए है कि आपको client के साथ deal करना आना चाहिए ये client की बातों को समझने आता हो कि client कहना क्या चाहता है client को ये project क्यों चाहिए client इस project के क्या चीज़ें लेना चाहता है ठीक है example के तोर पर अगर उसको real estate के लोगों का data चाहिए तो आपका mindset हो कि यार इसको real estate के लिए किसे बंदे चाहिए अजेंट्स चाहिए, बायर चाहिए, सेलर चाहिए, कैसे बंदे चाहिए जब आप क्लाइंट की इन छोड़ी छोड़ी चीजों को समझना स्टार्ट कर दोगे तो आप समझे लो, फ्री लांसिंग आपने सीख लिए है, आप काम कर सकते हो तो यह छोटी-छोटी से चीजें है, डेटा इंट्री का कोई स्पैसिफिक कोर्स मजूद नहीं है अभी तक, ठीक है, तो ना ही इसका हो सकता है, क्योंकि इसमें हर एक जो आने वाला प्रोजेक्ट है, वो पहले प्रोजेक्ट से डिफरेंट होता है, वो जब आप कुद आप आपको आइसा हर चीज सीख जाएंगे, आप सिंपल से स्टार्ट अप करें, अगर आपको अभी तक कहीं से प्रोजेक्ट नहीं मिला, किसी से फ्री में प्रोजेक्ट ले लेंगे, यार मैं आपको फ्री में करके दूँगा, उसे आपका थोड़ा सा एक्स्पिरियंस लेवल बन जाएगा, कि यार ऐसे काम करते हैं, यार ऐसे काम होता है, तो उससे आप एजिली फिर सीख सकेंगे, कि यह हो कि अच्छरा है इस चीज के अंदर, तो बस आज की वीडियो में यही बताना था कि यार कुछ लोग कन्फ्यूज है कि डेटा इंटरी का स्पेसिफि नहीं है तो आप वो भी सीख जाएंगे, तो इन स्टैप्स को लाजमी फूलो कीजिएगा, तो अमीद करता हूँ कि आपको समझ लग चुकी होगी, कि आप कैसे डेटा, तो मिलते हैं चला नेक्स टोडरल में, ताब तक के लिए खुदा हाफिज अलाह नेके बाहुआँ